हाई गाई इस वीडियो में हम लोग लिंक के बारे में बात करेंगे वैसे तो लिंक हम लोग HTML में बनाते हैं यह टेग के दुरू लेकिन उस लिंक को कैसे आप और अच्छिस्त रिप्रेजेंट कर सकते हैं वह हम लोग CSS में करते हैं तो यहां आपको कुछ चीजें पता होने चाहिए ए लिंक यह हमारा जो कि एक नॉर्मल अन्विजिटेड लिंक को रिप्रेजेंट करता है ए विजिटेड यह एक ऐसे लिंक को रिप्रेजेंट करता है जो कि विजिट हो चुका है ऑए कि अइसे लिंग को रिप्रसिंट करता है जिसमें माऊस लेकर जाते ह। उस लिंग के उपर में अगर अपना करला रखते हैं, तो उस चीश को रिप्रसिंट करता है A active जैसे आप click करते हैं आपने छोड़ा नहीं यह बस click करके रखा हुआ यह इस चीज को represent करता है यह active ठीक है इसका example देखें तो हम लोग A link के अंदर color red करते हैं तो जो unvisited link है वो red color में आपको दिखाए देगा इसमें कुछ rules जो follow करने पड़ते हैं जैसे कि A hover जो होता है वो A link और A visited के बाद आना चाहिए यह order है पहले A link होगा A visited होगा then A hover का code लिखेंगे कुछ तरीके से A active का code कभी लिखेंगे जब A A hover का code लिखा जा चुका होगा ठीक है तो चलिए देखते हैं इसको और example में समझते हैं और अच्छे तरीके से हमेंने कुछ भी नहीं किया हमेंने सिप एक link create किया हुआ है तो इसको अगर हम लोगा run करें सेव कर लेते हैं पहले सेव किया मैने इसको अगर आप run करेंगे तो यह आप देखेंगे कि यह एक link आ रहा है ठीक है यह by default इसमें कुछ color set होते हैं जिसके भी आपको blue color का दिखाई दे रहा है इस पर अगर आप click कर लें यह अगर हम लोग click करें तो यह red हो जाता है ठीक है और इसको अगर आप छोड़ दें तो यह देखें विजिटेड यह विजिटेड है देखें हम लोगों ने थियोरी में बढ़ा था ए नॉर्मल अन्विजिटेड तो अन्विजिटेड बाइ डिफल्ट ब्लू होता है अ लिंक user has visited तो विजिटेड पता नहीं ब्लैक टैप क इसके उपर में रखा तो वह जिस अप्लिटेड आप अपको विजिटेड ही दिखाई देगा क्योंकि आपने विजिट कर लिया है आपके ब्रॉजर में यह सेव हो चुका है यह आपने इसको विजिट कर लिया है इसको फिर से क्लिक करेंगे तो यह रड़ दिखेगा और फिर से वह एकलर आए यानिकि ब्लू आपको भी नहीं मिलेगा ब्लू मिलेगा कब जब आप इसको एक बार और यहां लिंक में कोई परवर्तन करते हैं हम अपने कोड में या पर ब्राजर का क्यास क्लियर किजिएगा कुकी से अगरे क्लियर किजिएगा तो आपको फिर से इसको चेंज कर गया तो यह हमें मिल जाएगा फिर से ब्लू में कि ब्लू में आ गया ओके सो इसको इसको रहने देते नीचे और हम लोग यह सेट करते हैं तो से पहले यह लिंक चो कि एक्टिव है यह लिंक इसका हम लोग कोड सेट करते हैं तो सिर्फ मैं कलर चेंज कर रह इसको save करते हैं और इसको run करते हैं इसको refresh करते हैं यहां से इसको refresh करेंगे तो आ दखें कि यह अब आपको red दिखाए देने लगा उसी तरही किसे next जो है visited visited को करते हैं तो visited इसका अगर अब color set करें red नहीं red तो ही visited का color हम लोग set करते हैं क्या मुझे तो ज्यदा color भी नहीं पता ग्रीन करते हैं ठीक है मैं colors जंद आप में copy करता हूं पता है आप लोग में color का ज्यदा मुझे idea नहीं है क्वान ग्लेसे color होते हैं क्या होते हैं बस नॉर्मल यही से नाम पता है red, green, blue, yellow, what is that ज्यादर color के नाम में copy कर लेता हूं internet से डून करें okay so a visited हो या अब a hover करते हैं यादर किएगा कि a hover आपको तभी करना है जब आपका a link और a visited set हो a hover जो link और visited के बाद आता है तो यहां हम लोग color set करते हैं यह हम लोग क्या करेंगे यह हम लोग करते हैं blue या पिर करते हैं yellow टेके yellow करते हैं उसके बाद एक last हमारा है जो कि active जैसे ही कोई click करकता है click करकर रखता है तो active में क्या color आए color उस वक्त क्या color आए उस वक्त color आए आपका blue ब्लू देते हैं इसको save करते हैं और इसको हम लोग refresh करते हैं यहां से तो अभी तो यह आपको ready दिखाई देगा जब आप इस पर अपना mouse लेका चाहिएगा अपना cursor तो यह yellow हो जाएगा और आप इस पर click करके रखेंगे तो यह blue जब इसको visit कर लेंगे छोड़ देंगे तो यह फिर से हो गया आपका green ठीक है तो यह आप इस तरीके से अपने link customize कर सकते हैं color change कर सकते हैं सिर्फ color ही change नहीं कर सकते हैं आप बलकि आप चाहें तो और भी बहुत सारी properties यहां set कर सकते हैं ठीक है जैसे कि एक visited link में आप underline देना चाहते हैं फिर आपने link में underline देना चाहते हैं तो वह भी आप यहां property उसका property सब देख लिजिए कौन सा property और कौन सा value इस्तमाल होता है वह आप यहां दे सकते हैं आप font change करना चाहें तो आप वह भी कर सकते हैं आप size बढ़ा च्टा चीजिए जो भी properties आपको पता हैं सारी चीजिए आप यहाँ apply करके देखिए कुछ ने कुछ तो आपका मिलेगा ही मैंने कहा था कई वर में कहता हूं कि css में क्या कि कोई किसी चीज की बंदी से नहीं यहां आप कुछ भी apply कर सकते हैं किसी भी चीज में बस थोड़ा सा term condition ह आपको चेक करना चाहिए कि आपके दिमाग में क्या रहा है क्या वह हो सकता है यह नहीं हो सकता है इसी तरीके साथ इसमें expert बन सकते हैं अदर्वाज अगर आप सोचेंगे कि कोई आपको आकर बताए सभी सब कुछ एक एक चीज तो ऐसा possible नहीं हो पाएगा कोई बता नहीं पाएगा अब यहां अब मैं आपको नहीं बता सकता कि font change करो फिर मुझे font size बताना पड़ेगा फिर font style बताना पड़ेगा फिर font family बताओ फिर border फिर यह फिर इस विद्ध यह इसे क्यों कि बसर time consume होने लगेगा और आपको main concept जो था हमारा वह miss हो जाएगा इसलिए आप क्यों कैसे आप और अच्छा बना सकते हैं रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपने client के लिए thanks for watching